व्यावसायिक सेवाओं, भाग एक में आपने बैंकिंग जाना और बीमा को अच्छे से समझने की कोशिश की। अब व्यावसायिक सेवाओं के भाग दो, जैसे कि आपके सिलेबस में दिया है, आइए हम संदेश वाहन शुरू करते हैं और संदेश वाहन समझते हैं कि वो है क्या और इनका उपयोग व्यापार में किस तरीके से होता है। तो जैसे कि एक स्टेटमेंट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, लिखा है इसमें कि संदेश वाहन के आधुनिक माध्यमों ने पूरे संसार को एक सांसारिक गाँव में बदल दिया है। अब अगर हम इस स्टेटमेंट को समझने की कोशिश करें तो संसार भी कह रहा है और सांसारिक गाँव भी कह रहा है। कहने का मतलब संसार जो है, अगर हम उसको एरिया वाइज या क्षेत्रफल उसका देखें तो बहुत बड़ा एरिया है उसका। और किसी छोटे से गाँव को लें या गाँव की बात करें तो अगर संसार की तुलना में उसका अध्ययन करें तो गाँव उसका एक छोटा सा हिस्सा होता है। तो अगर इस संदेश वाहन की जो परिभाषा दी गई है या हम कह सकते हैं जो इसका एक स्टेटमेंट समझाने के लिए दिया गया है, अगर हम उसको समझें तो संदेश वाहन के जो माध्यम हैं, आधुनिक माध्यम, उन्होंने क्या किया है कि पूरे संसार को एक सांसारिक गाँव में तब्दील कर दिया गया है। कैसे तब्दील किया है? क्योंकि देखिए बच्चों, जब गाँव में लोग रहते हैं, छोटे से गाँव में, तो वहाँ पे सब आसपास में रहते हैं, तो वहाँ कम्युनिकेशन इजी हो जाता है। लेकिन अगर हम वर्ल्ड वाइड की बात करें, मतलब पूरे संसार की बात करें, तो मान लीजिए एक दूसरे राष्ट्र के व्यक्ति को दूसरे राष्ट्र के व्यक्ति के साथ बात करनी है, तो क्या वो उतनी दूरी तय करके आएगा और तब जा कर के अपने काम की बात कर पाएगा? ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर उसके लिए। तो यहीं पे जो संदेशवाहक यंत्र या संदेशवाहक माध्यम है, उनका इस्तेमाल करके जो व्यक्ति है अपने क्रियाओं को बहुत ही आसानी से और कम समय में कर लेते हैं। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि इन संदेश वाहनों या संदेशवाहक आधुनिक माध्यमों के उपयोग से क्या हुआ है, पूरे संसार को एक छोटे से सांसारिक गाँव में तब्दील कर दिया गया है। अब हमने इस स्टेटमेंट को समझ लिया है। अब अगर हम देखें तो वाणिज्य यानी कॉमर्स के अंतर्गत व्यापार यानी ट्रेड जो आता है एवं व्यापार की सहायक क्रिया है ना, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एड्स ऑफ ट्रेड, को सम्मिलित किया गया है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया है। और इसमें जो है संदेश वाहन व्यापार की एक मुख्य जो है सहायक क्रिया है। क्योंकि जैसे कि आप बच्चों जानते हैं, अगर हम अपने रोज़मर्रा के लाइफ में या जीवन में देखें तो हमें संदेश वाहन की कितनी आवश्यकता होती है।
आप छोटा सा उदाहरण ही ले लीजिए, अगर आपके पास आज मोबाइल ना हो तो आपको कितनी समस्या आती है, क्योंकि आज के इस स्थिति में जहाँ ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं वहाँ आपको डेटा कनेक्शन चाहिए, इंटरनेट फैसिलिटी चाहिए, साथ ही साथ क्या चाहिए, मोबाइल चाहिए, ये सब रिसोर्सेज चाहिए आपको, है ना, संसाधन चाहिए ताकि आप उन ऑनलाइन क्लासेस को अटेंड कर सकें या ऑनलाइन कंटेंट जो हम यहाँ प्रिपेयर करते हैं पीटीडी के माध्यम से, वो आप इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, वो इस माध्यम से क्या है, विभिन्न जो सब्जेक्ट्स हैं या विषय हैं उन पर जो टॉपिक बन रहे हैं उनको आप देख सकें, समझ सकें। तो इसमें किसका रोल आता है, ये सारी चीज़ें संदेशवाहक यंत्रों का ही इसमें मुख्य रोल आता है जो कि हेल्प करते हैं क्या करने के लिए, आपके रोज़मर्रा के कार्य को निपटाने के लिए। अब केवल इन कार्यों में ही संदेश वाहन का यूज़ नहीं होता, साथ ही साथ अगर आप देखें तो आपको अगर किसी से बात करनी है उसके लिए भी यूज़ होता है। आपको कोई चीज़ गूगल पे सर्च करनी है तो उसके लिए आप इंटरनेट का यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो मदद करती हैं एज ए संदेश वाहन के माध्यम आपको अपने कार्य को कम समय में पूरा करने में। तो अब व्यापार के लिए कितना इम्पोर्टेंट है आप जान सकते हैं। अगर आप ट्रेडिंग यानी व्यापार को ही देखें, अगर जब हम छोटे लेवल पे बात करें तो वो अगर हम देखें ज़िले वाइज भी चले तो अगर कम समय में कोई काम हो जा रहा है किन्हीं माध्यमों के साथ तो हम उन्हीं माध्यमों का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि अब ये जो संदेश वाहन के माध्यम हैं ये हमें जो है कॉस्टली या एक्सपेंसिव नहीं पड़ते, है ना। ये हमारे जो है पॉकेट में, मतलब हम इन पर खर्च कर सकते हैं, इतनी कम कीमतों पर ये हमें अवेलेबल हो जाते हैं। तो व्यापार में अगर हम देखें तो हमने ज़िले वाइज देखा, तो उसके बाद स्टेट लेवल पे भी देखें तो इसके बाद हम स्टेट लेवल के बाद हम इंटरनेशनल लेवल पे देखते हैं कि एक देश जब दूसरे देश से व्यापार करता है तो वो कैसे करेगा। अगर कोई बात भी करनी है, छोटी सी बात भी अगर हमको पूछनी है तो क्या एक देश का व्यक्ति दूसरे देश तक जाएगा तो वो तो एक्सपेंसिव हो जाएगा बच्चों। तो इन सब चीज़ों से किसे बचा जा सकता है, इन संदेश वाहन माध्यमों के द्वारा। अगर हम जो है इन आधुनिक माध्यमों का यूज़ करें, जैसे कि आप जानते हैं ईमेलिंग का यूज़ करें, या हम बात कर सकते हैं फ़ोन के थ्रू हम बात करते हैं, जैसे कि आप जानते हैं उसके थ्रू हम बात कर सकते हैं, फैक्स के थ्रू हम मैसेजिंग कर सकते हैं, और बहुत से ऐसे सॉफ्टवेयर डेवलप हुए हैं ताकि जो है कंपनी का डेटा लॉस ना हो या चोरी ना हो जाए या हैक ना हो जाए, तो ऐसे सॉफ्टवेयर्स का निर्माण किया गया है कि इंटरनेट के माध्यम से डेटा लेकर के क्या किया जाए, उस सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है एक देश से दूसरे देश तक बात किया जा सकता है और अपनी समस्याओं को चुटकियों में सुलझाया जा सकता है। तो यही है संदेश वहन माध्यम। अगर हम इसका अर्थ एक अच्छी भाषा में, सीधी सादी भाषा में देखें तो जैसे कि आप जानते हैं संदेश वाहन क्या है, इनमें हम क्या करते हैं, कुछ तथ्य होते हैं, कुछ अपने विचार होते हैं, अपनी भावनाएँ होती हैं, उनको एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाती हैं। और क्या करते हैं, जब इन भावनाओं का, विचारों का हस्तांतरण होता है तो क्या होता है कि जो दूसरा व्यक्ति है, यानी हम रिसीवर कह सकते हैं जिसे, ठीक है, एक प्रेषक होता है और एक ग्रहणकर्ता होता है। इंग्लिश में जो है प्रेषक को सेंडर कहते हैं और जो रिसीव करता है उसे रिसीवर कहते हैं, है ना, ये ग्रहण करता हम कह सकते हैं। तो हम उसको अपनी बात समझाने की जब कोशिश कर रहे हैं तब ये जो संदेश वाहक हैं ये हमें मदद करते हैं क्या करने के लिए, अपनी बात को समझाने के लिए। और जब सामने वाले को हमारी बात समझ में आ जाती है तो हो सकता है कि वो उन आवश्यक तथ्यों को समझें और जो हम कह रहे हैं या हम उसे संदेश देना चाह रहे हैं उसको समझें और उन बातों पर अमल करें। ठीक है, तो हमने इस संदेश वाहन का अर्थ भी जान लिया कि संदेश वाहन है क्या। अब एक उदाहरण से मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। यहाँ पे एक व्यक्ति ए है, वहाँ पे एक व्यक्ति बी है। ए है वो है प्रेषक यानी सेंडर और बी है ग्रहणकर्ता या रिसीवर। अब ए जो है अपनी भावनाओं को, अपने काम को, मान लीजिए व्यापार से हम इसे जोड़ करके देखते हैं। अब ए व्यक्ति है व्यापार से रिलेटेड बात अगर उसको बी तक पहुंचानी है तो वो क्या करेगा, इन संदेश वहन माध्यमों का उपयोग करके वह बी तक अपने बात को पहुंचाएगा। मतलब वो अपने विचारों को, अपने तथ्यों को, अपनी भावनाओं को संदेश वहन माध्यमों के ज़रिए बी तक पहुंचाएगा। और इस स्थिति में अगर बी को एक ही बात समझ में आ जाती है तो वो क्या करेगा, बी उन तथ्यों पर, उन विचारों पर, उन भाव भावनाओं पर विचार करेगा और उस कॉन्सेप्ट पे काम करने की कोशिश करेगा जो कि ए के द्वारा उसको बताई गई है, अगर उसे समझ में आती है तो। तो ये एक छोटा सा उदाहरण था संदेश वाहन का। अब हम देखेंगे जो संदेश वाहन के माध्यम कौन से हैं। ऐसे तो संदेश वाहन को दो भागों में विभाजित किया गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। एक होता है परंपरागत माध्यम और दूसरा होता है आधुनिक माध्यम। परंपरागत माध्यम के अंतर्गत हम देखें तो डाक सेवाएं आती है, तार सेवा आती है, पंजीकृत डाक आता है, ठीक है, स्पीड पोस्ट आते हैं, पार्सल्स आते हैं। ये जो आते हैं परंपरागत संदेश वहन माध्यम के अंतर्गत आते हैं। उसी तरह हम आधुनिक माध्यम को देखें तो आधुनिक माध्यम के अंतर्गत क्या कौन कौन से आते हैं, उसके अंतर्गत कोरियर आते हैं, फैक्स आते हैं, ईमेलिंग आती है, टेलीकॉम या दूरसंचार आता है, साथ ही साथ इंटरनेट आता है। तो ये सारी जो है वो आधुनिक माध्यम है जिनका उपयोग संदेशवाहकों के रूप में किया जाता है। आइए हम आपके सिलेबस के अनुसार इन संदेशवाहक माध्यमों के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आपके सिलेबस में मेंशन है डाक सेवा। जो डाक सेवा है वो एक लिस्ट आप देख रहे हैं कि डाक सेवा का उद्गम कब हुआ। इसमें डाक सेवा से मतलब भारतीय डाक सेवा से रिलेटेड, उसकी स्थापना से रिलेटेड सारी जानकारी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। अब इस जानकारी को जानने के बाद, क्योंकि एक हिस्ट्री है, ये हमें जनरल नॉलेज में भी हेल्प कर सकती है, ये जानना हमारे लिए फ़ायदेमंद ही होगा, नुकसान कोई नहीं है। अब इस डाक सेवा की हिस्ट्री को जानने के बाद हम देखते हैं कि डाक सेवा क्या होती है। जैसे बच्चों, आपने जब छोटे होंगे या आपने सुना होगा कि आजकल के बच्चे तो टेलीफोन के माध्यम से ही बात कर लेते हैं, उसे कम्युनिकेशन जो है वही रोल प्ले लगता है, या मेल के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू या एसएमएस के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू या डिफरेंट ऐप जो बन गए हैं इनके थ्रू आप लोग क्या सोचते हैं कि कम्युनिकेट किया जा सकता है। लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि डाक सेवाएं भी होती हैं और डाक सेवा में क्या होता था कि अभी भी होता है, उनमें क्या पोस्टल सर्विसेज इन्हें कहते हैं या कॉरेस्पॉन्डेंस कहते हैं। इसमें पोस्ट कार्ड्स का यूज़ किया जाता था, इनलैंड लेटर्स का यूज़ किया जाता है, एनवेलप का यूज़ किया जाता है। इन माध्यमों से क्या किया जाता है, जो है अपने जो विचारों को एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति तक भेजता है। अब ये तो कॉरेस्पॉन्डेंस हो गया, यानी हम कैसे पत्राचार। अगर हम तार की बात करें यानी टेलीग्राम की बात करें तो टेलीग्राम में क्या होता है, टेलीग्राम में जो टेलीग्राम जब लिखा जाता है तो उसमें क्या किया जाता है, इनके शब्दों पर जो है वो खर्च है या तार का खर्च आता है। तो इसमें ये विशेष ध्यान देना रहता है कि जो भी मैसेज भेजा जा रहा है वो लिमिटेड शब्दों में कंप्लीट कर दिया जाए, मतलब कुल मिलाकर के जो मैसेज है वो शॉर्ट एंड स्वीट हो और अंडरस्टैंडेबल हो, मतलब छोटा सा हो और छोटे से में ही उस मैसेज को अच्छे तरीके से समझा जा सके, इस तरह का तार लिखना चाहिए। अब तार में क्या होता है, जब तार भेजा जाता है तो उससे क्या किया जाता है, एक तार घर से दूसरे तार घर भेजा जाता है। जहाँ मान लीजिए ए जो है, ए व्यक्ति एक शहर में रहता है और बी व्यक्ति दूसरे शहर में रहता है, तो जब ए व्यक्ति तार भेजेगा तो उस तार घर से बी व्यक्ति के तार शहर के तार घर तक वो तार जाएगा और बी व्यक्ति के शहर के जो तार घर के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो क्या करेंगे, उस तार को बी व्यक्ति तक पहुंचाने का कार्य करेंगे।
तो हम ये भी कह सकते हैं कि ये बहुत ही विश्वसनीय सेवा भी है, जो कि बहुत पुरानी सेवा है और बहुत पुराने समय से चली भी आ रही है। आगे हम देखते हैं जो है पंजीकृत डाक यानी रजिस्टर्ड पोस्ट। अब जो होता है ये रजिस्टर्ड डाक, जैसे कि आप नाम से ही स्पष्ट है कि ये भी एक बहुत ही ज़्यादा विश्वसनीय सेवा है। इसमें क्या किया जाता है कि अपने जो डाक है उसको पंजीकृत करा दिया जाता है, उसमें स्टैंप लगाया जाता है। और ये आपने सुना भी होगा कि पचास पैसे का स्टैंप आता था, दो रुपये पाँच रुपये का जो अब आने लग गया है। तो उन स्टैंप को लगा कर ही क्या किया जाता है, इसे डाक खाने में दिया जाता है। और ये जो एक्सपेंसेस जो हैं वो जो मैसेज भेजना, भेजने वाला है उसको बियर करना पड़ता है। अब ये मैसेज जो है वो किस तरीके से रिसीवर को या ग्रहणकर्ता को रिसीव होता है, इसमें क्या होता है, जैसे ही व्यक्ति ए ने, जैसे मैं पहले से बता रही हूँ, ए माना व्यक्ति ए प्रेषक है, तो जो सेंडर है उसने रजिस्टर्ड पोस्ट की और पोस्ट ऑफिस में डाल दिया। अब वो क्या होगा, एक पोस्ट ऑफिस से दूसरे पोस्ट ऑफिस में जाएगा, वहाँ पे क्या होगा कि वह जो दूसरे पोस्ट ऑफिस से उस एड्रेस पे जाएगा जहाँ पर बी है, मतलब बी का घर जहाँ पे है या बी एड्रेस पे जहाँ ए ने भेजा हुआ है वहाँ पर जाएगा और वहाँ पे उसकी सुपुर्दगी होगी। ठीक है, अब ये होती कैसी है, यहाँ पे क्या होता है, जैसे ही उस रजिस्टर्ड पोस्ट को दिया जाएगा, है ना, वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे एक पोस्टल पेपर जो है वो जो व्यक्ति जाता है, ठीक है, पोस्टमैन हम जिसे अक्सर कहते हैं, वो देता है और उस पोस्टल सर्विसेज पे सिग्नेचर लेता है। आ, इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण आप समझ सकते हैं, राखियों में अक्सर आपकी मम्मियाँ या आप लोग, अगर आपके भाई दूर किसी और गांव में या शहर में स्थित हैं तो रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से भी राखियाँ भेजते हैं। और भी कई माध्यम हैं, लेकिन जो अक्सर यूज़ की जाती थी वो राखी में ये जो सुविधा है वो यूज़ की जाती थी। अब आगे हम बढ़ते हैं, पार्सल डाक देखते हैं कि पार्सल डाक क्या है। इसमें क्या होता है, आप जैसे कि समझ गए कि वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान भेजना, तब ये हो सकती है कि अंतर्देशीय भी हो या एक देश से दूसरे देश भी भेजी जा सके। तो वो डिपेंड करती है, मतलब इसकी कॉस्ट, कि इसमें खर्चा कितना आएगा, वो डिपेंड करता है कि इसकी जो वस्तु भेजी जा रही है उसका वेट कितना है, यानी वज़न कितना है। कई बार आप देखते होंगे कि पार्सल के माध्यम से आप लोग बुक्स भी मंगवा लेते हैं। इसमें भी आप राखी के अलावा ऐसी कई बहुत अच्छे जो है उदाहरण ले सकते हैं जो कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति या एक शहर से एक व्यक्ति दूसरे शहर में दूसरे व्यक्ति को भेजता है। यहाँ पे मेन मुद्दा ये होता है कि इसमें जो खर्च होता है वो डिस्टेंस का तो होता ही है कि एक शहर से दूसरे शहर जा रहा है, उसका खर्च तो आएगा ही आएगा, लेकिन साथ ही साथ उस पार्सल का वज़न कितना है उसके हिसाब से भी इसका खर्च आता है। आगे हम देखते हैं कि द्रुतगामी डाक सेवा यानी स्पीड पोस्ट जिसे हम कहते हैं, ये क्या होता है, विद इन 24 आवर्स कोशिश किया जाता है कि जो है पोस्ट कर दिया जाए या रिसीवर को मिल जाए, ग्रहणकर्ता को नेक्स्ट वर्किंग डे तक, मतलब अगले कार्य करने वाले दिवस तक या उसके एक दिन बाद तक कोशिश किया। अगर मान लीजिए डिस्टेंस ज़्यादा है दो लोगों के बीच का, रिसीवर और सेंडर के बीच का अगर डिस्टेंस ज़्यादा है तो नेक्स्ट वर्किंग डे या उसके नेक्स्ट वर्किंग डे तक ये कोशिश की जाती है कि इसमें भी क्या किया जाए, स्पीड पोस्ट के माध्यम से जल्दी से जल्दी जो है वस्तुओं को जो है ग्रहणकर्ता तक पहुंचा दिया जाए। इसमें भी ये कोशिश की जाती है कि ये विश्वसनीय हो, साथ ही साथ सही समय पर सही व्यक्ति को जो वस्तु भेजी गई है प्रेषक के द्वारा वो ग्रहणकर्ता को मिल जाए। तो बच्चों इस तरीके से हमने देखा कि जो संदेश वाहन के परंपरागत माध्यम कौन-कौन से हैं। आगे हम देख रहे हैं इनके आधुनिक माध्यमों पर आते हैं, जो कि पहला है कुरियर सेवाएं। कुरियर सेवाएं आजकल बहुत ही ज़्यादा यूज़ में आती हैं, लोग जनरल यूज़ के लिए इनको यूज़ करते हैं। क्या सोचा जाता है कि ये जो प्राइवेट सर्विसेज होती है, क्योंकि अक्सर ये जो कुरियर सर्विसेज होती हैं वो निजी कंपनियों द्वारा चलाई जाती हैं, तो ये जो प्राइवेट सर्विसेज होती हैं वो जो है शासकीय सेवाओं से ज़्यादा अच्छी होती हैं, ऐसा विचार किया जाता है, ये मेरा मत नहीं है, और इसीलिए ही इन कुरियर सर्विसेज का यूज़ किया जाता है। इसमें जो उपभोक्ता है वो अपने आप को ज़्यादा ही सिक्योर सेफ महसूस करता है कि जो उसकी वस्तु है वो सही सुरक्षित क्या होगी, वो उसके जो है ग्रहण करता है या प्राप्त करता है उस तक पहुंच जाएगी सही समय पर। इसमें क्या होता है, आजकल बहुत सारी ऐसी निजी कंपनियां हैं जो काम करती हैं, इसमें भी जो वस्तु के वज़न को तौल कर साथ ही साथ डिस्टेंस के बेसिस पे कि कहाँ से कहाँ तक कुरियर भेजा जा रहा है, उस दोनों के कॉस्ट को ऐड कर इसका खर्चा लिया जाता है। आगे हम देखते हैं टेलीकॉम या दूरसंचार सेवाएं। जैसे कि बच्चों आप इस नाम से बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ़ हैं, टेलीकॉम या दूरसंचार सेवाएं, इसका जो नीति का जो ढांचा तैयार किया गया था सन 1999 में किया गया था और 2004 में इसकी विस्तृत नीति बनाई गई थी।
इसके अंतर्गत हम जो है अलग-अलग संचार सेवाओं को जानेंगे, वो हैं क्या, आइए हम एक-एक करके इसको जानने की कोशिश करते हैं। पहला आप जैसे कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली है सेल्यूलर मोबाइल सर्विसेज। बहुत इजी है, मोबाइल सर्विसेज जो आप लोग यूजेस यूज़ कर रहे हैं वो। इसमें क्या होता है आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं सेल्यूलर सर्विसेज हैं क्या, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। आप इसमें एक कॉर्डलेस उपकरण को जो कि आप हाथ में पकड़ते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मोबाइल जिसे हम कहते हैं, उसको हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। अब इसमें बात कैसे होगी, क्या केवल इस उपकरण के माध्यम से बात हो जाएगी? नहीं, इसमें एक सिम भी डलती है जो कि डिफरेंट कंपनीज़ की आती है। इसमें उपभोक्ता को क्या करना रहता है कि उपभोक्ता को अपनी इच्छा अनुसार वो सिम लेनी रहती, कौन सी कंपनी की लेनी है। अब उसमें किस तरह की सर्विसेज चाहिए, प्रीपेड चाहिए या पोस्ट पेड चाहिए। प्रीपेड मतलब पूर्वदत्त और पोस्ट पेड मतलब आगामी दत्त। प्रीपेड क्या होता है कि आप पचास रुपये का टॉपअप करा लिया या रिचार्ज करा लिया, तब वो आपको बात करने की सुविधा, एसएमएस की सुविधा मिलेगी। लेकिन जैसा पोस्ट पेड है, ये एक बिल वाली सुविधा होती है कि पूरे महीने के एंड पे आपने जितना भी खर्च किया है एसएमएस के लिए, डेटा के लिए, या फिर आपने जितने भी कॉल्स किए हैं, सब का खर्चा इंक्लूड होकर के एक बिल जनरेट होता है और आपको महीने के एंड में वो बिल को पे करना पड़ता है। ये होती है पोस्ट पेड सर्विसेज। अब जो सेल्यूलर मोबाइल सर्विसेज में आप क्या-क्या सेवाएं यूज़ करते हैं, सिंपल सी क्या-क्या हैं, आप फ़ोन पे incoming call, outgoing calls use करते हैं, साथ ही साथ एसएमएस फैसिलिटीज़ भी यूज़ करते हैं। और क्या यूज़ कर करते हैं, इंटरनेट के थ्रू डेटा लेते हैं और उनसे डिफरेंट ऐप्स को रन करते हैं, ब्राउज़र्स पे सर्फ करते हैं। अब ब्राउज़र पे सर्फ करना आपको अच्छे तरीके से पता होगा क्या होता है, स्टिल मैं बता दे रही हूँ कि गूगल जैसे और भी जैसे कई याहू है और भी कई ब्राउज़र्स हैं, उन पे आप अपने जिन जिन चीज़ों को सर्फ करें यानी खोजना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं, आप उनको देखते हैं, जानते हैं, यूट्यूब का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो है एक सेल्यूलर मोबाइल सर्विसेज हैं, जैसे कि आपने जाना और आप इसे बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। हम दूसरे सर्विसेज पे आते हैं जिसे हम कहते हैं रेडियो पेजिंग सर्विसेज या रेडियो पेजिंग सर्विस। इसमें पेजर या बिपर का यूज़ होता है। हालांकि अब ये चलन में नहीं है या प्रचलन में नहीं है। ये मोबाइल सर्विसेज के आने से पहले पेजर सामने आया था और इसमें क्या होता था, इसमें जो है अंक का, ठीक है, ध्वनि का, अल्फा अंश का, इन सभी चीज़ों को सम्मिलित किया जाता था और इन्हीं के माध्यम से मैसेजिंग होती थी या अपनी भावनाओं को या जो भी डेटा जो है भेजना होता था वो सेंडर टू रिसीवर यानी प्रेषक से प्राप्तकर्ता की ओर भेजा जाता था।
नेक्स्ट आता है स्थायी लाइन सेवाएँ यानी फिक्स्ड लाइन सर्विसेज। ये जो है मेटल वायर्स का यूज़ करके फाइबर ऑप्टिक्स के माध्यम से संप्रेषित की जाती हैं, ठीक है। ये जो है टेलीकॉम सर्विसेज के अंतर्गत आती हैं और इसमें क्या होता है, ज़ुबानी, गैर ज़ुबानी और साथ ही साथ डेटा सर्विसेज का यूज़ किया जाता है। अब इसके बाद जो अगली टेलीकॉम सर्विस है वो है केबल सेवाएँ। केबल सेवाएँ क्या होती हैं बच्चों? केबल आप बहुत अच्छे से जानते हैं, केबल कनेक्शन। जब पहले आ, आ, क्या कहते हैं, आप डीटीएच भी जानते हैं और आजकल आप आ, जो है टाटा स्काई कनेक्शन लेते हैं, उसके पहले केबल कनेक्शन चलते थे। उसमें क्या होता था कि ये केबल कनेक्शन से सिंपल से आप समझ सकते हैं कि एक लिमिटेड एरिया में केबल के माध्यम से क्या है, ये मीडिया सर्विसेज उपलब्ध कराई जाती है। ये मोस्ट प्रोबेबली क्या होती है कि एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ की जाती है और लाइसेंस प्राप्त क्षेत्र में ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप भूल भी गए होंगे तो आपने एक मूवी देखी थी दृश्यम। दृश्यम में जो अजय देवगन जी थे वो एक केबल ऑपरेटर की तरह कार्य करते थे। अगर आपने उस मूवी को देखी होगी तो उसमें आप वहाँ पे उन्हें एज ए केबल ऑपरेटर देख सकते हैं। तो केबल सेवाएं उसी तरीके की सेवाएं होते हैं। इसमें क्या किया जाता है कि ये मीडिया सर्विसेज उपलब्ध कराने वाली पद्धति होती है और इन्हें लाइसेंस प्राप्त क्षेत्र में ही जो है इसका विस्तार या विकास किया जाता है। अब जो है बात करते हैं वो है वेरी स्मॉल टर्मिनल सर्विसेज की, जिसे हम वीसैट कहते हैं। ये जो होती है उपग्रह यानी सैटेलाइट पर आधारित संप्रेषण पद्धतियों को घरेलू या व्यावसायिक उपयोगकर्ताओं के लिए सर्विसेज देती है, ठीक है। इसमें भी क्या होता है, एक बॉक्स होता है जो एक ट्रांसीवर द्वारा उपयोगकर्ता को कंप्यूटर या आउटसाइड जो है कनेक्शन हम या आउटसाइड एंटीना से संपर्क स्थापित करता है। आउटसाइड यानी बाहरी, तो बाहरी एंटीना से इसका कनेक्शन स्थापित किया जाता है। जैसे कि सिंपल अगर हम देखें तो आपने देखा होगा कि घर के बाहर भी एक सेटल वो डिश टीवी में भी आपने देखा होगा कि बाहर जो होता है एक डिश लगा रहता है। अब वो डिश तो कहीं से भी जो है वायर से अटैच नहीं होता, लेकिन उसको रिसीवर्स या जो रिसीविंग वाइब्रेशंस हैं वो कहाँ से मिलती हैं, उनको जो रिसीविंग वाइब्रेशंस होती हैं वो मिलती हैं कहाँ से, वो मिलती है सैटेलाइट से। तो यहाँ पे जो सैटेलाइट का यूज़ होता है वो वहाँ से क्या करती हैं, मैसेजेस भेजती हैं, ठीक है। और ये मैसेजेस जो होती हैं इनका उपयोग हम किस तरीके से करते हैं, या हम कह सकते हैं in very small terminal services का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं, हम इनका यूज़ करते हैं टेली मेडिसिन में, फिर बाज़ार भाव में, टेली एजुकेशन में, और साथ ही साथ ऑनलाइन न्यूज़पेपर पढ़ने में, ठीक है। इसके अलावा भी इसके कई ऐसे उपयोग हैं जो कि आप जानते हैं। और एक बात मैं बच्चों आपको बताना चाहूँगी कि जो सेल्यूलर मोबाइल सर्विसेज होती हैं ये रेडियो तरंगों के माध्यम से चलती हैं, है ना। ये जो होती हैं वी सैट, यहाँ पे क्या होता है, सैटेलाइट के माध्यम से संप्रेषण मिलता है। अब हम लास्ट अंतिम आ, आगे बढ़ रहे हैं सर्विसेज की ओर, वो है DTH service, direct to home service. जैसे कि आप अच्छे से जानते हैं, इसमें क्या होता है, एक डिश एंटीना होता है, एक सेटअप बॉक्स होता है, और क्योंकि ये एक तार रहित तकनीक होती है इसीलिए ये जो होती है टीवी सैटेलाइट द्वारा सीधे जो है उन कनेक्शंस को या प्रसारित होने वाले पिक्चर्स को, साउंड को ग्रहण करती है। और सबसे अच्छी बात, इनकी जो पिक्चर और साउंड की क्वालिटी होती है वो सबसे बेस्ट होती है, है ना। तो ये है डीटीएच सर्विसेज जो कि आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण देख सकते हैं, वीडियोकॉन डीटीएच सर्विसेज जो कि वीडियोकॉन उपलब्ध करा रहा है। और भी ऐसे डिश एंटीना सर्विसेज हैं जो डीटीएच सर्विसेज उपलब्ध करा रही हैं। आगे हम एक और पॉइंट पे चलते हैं जो कि आपके सिलेबस में दिया है, मेल या ईमेल जिसे हम कहते हैं। अब ईमेल होता क्या है, ईमेल क्या होता है, ईमेल में काम किसके थ्रू होगा, इंटरनेट के थ्रू होगा, इंटरनेट मेल। यहाँ पे जितने भी डेटा होते हैं वो डिजिटल होते हैं, ठीक है बच्चों। तो अब ये क्या काम करता है, सवाल ये है। ईमेल में क्या होता है, ईमेल में जो मैसेजेस हैं उनको एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को भेजता है। अब ये होता कैसे है, बनेगा कैसे, हम कैसे करेंगे, सबसे बड़ी बात ये आती है। तो इसको, इसकी प्रोसेस अगर हम समझें तो सिंपल सी प्रोसेस है। आप जैसे भी मेल करना चाहते हैं, जिसके थ्रू भी मेल करना चाहते हैं, सबसे पहले क्या करेंगे, जिस अकाउंट बनाना पड़ता है। मान लीजिए आपने गूगल अकाउंट बनाया, जीमेल की हम बात कर ले, तो वहाँ पे आपने क्या बनाया, गूगल अकाउंट। गूगल अकाउंट कैसा आएगा, जैसे ही गूगल में जीमेल अकाउंट बनाने जाएंगे वहाँ पे एक आपको फॉर्म मिलेगा, वो आपको फॉर्म क्या है, क्या है फिल करना पड़ेगा या भरना पड़ेगा। आपने फॉर्म फिल किया, आपने अपने डिटेल्स दिए, जो भी उसमें मांगा है सारे डिटेल्स दे दिए, आपने उसको ओके कर दिया, आपका गूगल अकाउंट विद पासवर्ड बन गया।
अब आप उस गूगल अकाउंट को ओपन करते हैं, वहाँ पे एक आता है कंपोज सेक्शन। कंपोज सेक्शन में जा कर के आपको क्या करना है, ऊपर आता है टू, यानी जिसको भेजना है, है ना, उनका क्या है जीमेल अकाउंट डालना है या जो भी अकाउंट में आप भेजना चाहते हैं ईमेल आईडी डालना है। हम सिंपल सी चीज़ कह सकते हैं। उस आईडी को डालने के बाद सब्जेक्ट आता है, आपका सब्जेक्ट क्या है, और उसके बाद आता है पूरा मैटर। इसमें आप अपने मैटर को अपने तरीके से लिख सकते हैं। हालांकि ईमेल का यूज़ जो है पर्सनल तौर से ज़्यादा प्रोफेशनल कार्यों के लिए या पेशेवर कार्यों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है और इसका जो लिखने का फॉर्मेट होता है या लिखने का एक प्रॉपर तरीका होता है, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रोफेशनल यूज़ किए जाते हैं, तो एक बहुत अच्छी भाषा का, एक बहुत अच्छे तरीके का यूज़ करके इसको लिखा जाता है और इसको जो है सेंड कर दिया जाता है जिसे हमें भेजना है। तो इस तरीके से हम इस ईमेल का यूज़ करते हैं। ईमेल में हम अटैचमेंट्स भी लगाते हैं ताकि अगर उस ईमेल के सब्जेक्ट में किसी अटैचमेंट की, मतलब मान लीजिए ये अटैचमेंट क्या हो सकते हैं, या तो उस सब्जेक्ट से रिलेटेड फ़ोटोज़ हो सकते हैं या डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं। तो ये सारे अटैचमेंट्स को भी हम लगाते हैं ताकि ईमेल जो है वो स्ट्रॉन्ग हो और सामने वाले को यानी प्राप्तकर्ता को समझ आए, उसके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों कि वो मैसेज में क्या कहना चाह रहा है। तो ये है बच्चों ईमेल। ईमेल के माध्यम से सिंपल सी बात है, हम इंटरनेट के माध्यम से क्या करते हैं, जो सेंडर होता है वो रिसीवर को क्या करता है, मैसेज भेजता है। अब ये मैनुअल वर्क का ना हो करके क्या हो गया, ये पूरा डिजिटल वर्क हो गया है, ठीक है, इंटरनेट के थ्रू हो रहा है, तो ये पूरा डिजिटल हो गया है। अब ये जाता है और किसके पास चला गया, जैसे ही मान लीजिए वो प्रेषक मैं हूँ या सेंडर मैं हूँ, तो मैं क्या करूँगी, अगर मुझे मान लीजिए व्यक्ति बी को मेल करना है तो मैं अपना गूगल अकाउंट, मान लीजिए मैंने गूगल अकाउंट बनाया है, तो जीमेल अकाउंट ओपन करूँगी, वहाँ पे मैं एक मेल ड्राफ्ट करूँगी। मेल ड्राफ्ट करने से पहले मैं क्या करूँगी, मुझे जिसे भेजना है उसकी ईमेल आईडी भी डालूँगी और अगर मुझे उसके साथ कोई अटैचमेंट लगानी है तो वो अटैचमेंट लगा करके मैं क्या कर दूँगी, उसको सेंड कर दूँगी। तो इस तरीके से मेल का यूज़ किया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से संदेश वाहन को आपने जाना है, उनके जो विभिन्न प्रकार हैं, परंपरागत के साथ साथ आधुनिक प्रकार है या माध्यम के हम कह सकते हैं, उनके बारे में जाना है। उसमें आपने एक नया बिंदु और समझा, जैसे हम ईमेल कहते हैं, ईमेल कार्य किस तरह करता है, उसका प्रोसेसिंग क्या है और वो मैनुअल ना हो करके एक डिजिटल वर्क करता है, ये भी आपने जाना है।